नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक वर्मा आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Deepak pets lover में। तो दोस्तों ये फीमेल आप बजरी की देख रहे हैं, ये काफ़ी दिनों से मटकी में थी। मैंने सोचा कि इसने एग दे दिए होंगे इसलिए ये मटकी में है, ठीक है। तो मैंने आज अभी अभी आया हूँ तो मैंने देखा ये इस जगह बैठी हुई थी, यहाँ पे बैठी हुई थी केज में। तो इसकी कंडीशन इतनी डाउन है कि ये काट भी नहीं पा रही। देखो अब इसको हुआ क्या था मैं आपको बताता हूँ। इसको egg binding हो गई थी, अंडा फंस गया था इसके। मैं अकेला हूँ उस हिसाब से मैं आपको भी दिखाऊंगा। ये देखिए, ये अभी अंदर चला जाएगा धीरे धीरे, ये कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये तो मामूली सी बात है, ये अंदर चला जाएगा। अभी मैंने अंडा निकाला है, आप इसको देख सकते हैं अंडे को। ये देखो, इसको हम यहीं रख देते हैं। अभी बहुत डाउन है ये अंडा है, ये फंस गया था ये, और बिल्कुल ही मुलायम है ये अंडा, देख सकते हैं आप। देखो ये स्प्रिंग बिल्कुल उसकी तरह कर रहा है, ये रबड़ की तरह, ये रबड़ की तरह है। इस पर अभी सेल नहीं आया है टाइट वाला। तो मैंने इस अंडे को पहले, भाई मुझसे इसका दर्द देखा नहीं गया, इसलिए मैंने पहले अंडा निकाल दिया, उसके बाद ये वीडियो मैं बना रहा हूँ। और बड़े ही आराम से आसानी से अंडा निकल गया, कोई दिक्कत नहीं। धीमे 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 मैंने इस अंडे को इसमें से निकाल दिया है। अभी इसकी कंडीशन डाउन हो गई है, इसकी कोई पता नहीं इसको ये बचेगी भी या नहीं, ये मुझे नहीं मालूम। लेकिन जो अंडा फंसा हुआ था मैंने वो निकाल दिया है, आप देख सकते हैं। और इसकी कंडीशन अभी हम इसको बिल्कुल डिस्टर्ब नहीं करेंगे, इसको आराम के लिए छोड़ देंगे। शायद ये इस कंडीशन में नहीं है कि ये बच सके मेरे हिसाब से। तो मैं इस वीडियो को पूरा बनाऊंगा, लेकिन इस वीडियो को पूरा करने के लिए मुझे 2 से 3 दिन लगेंगे। फिर मैं इसको आपको कल भी दिखाऊंगा कि इसकी कंडीशन कल क्या रही क्या नहीं रही, ये रही या नहीं। वैसे मैं कोशिश करूंगा। वैसे शरीर में तो हेल्थी है, दर्द इसके बहुत हो रहा है, देखो दर्द हो रहा है इसके काफ़ी। चलो हम इसको रख देते हैं अभी मटकी में, कल हम इसको देखेंगे क्या हुआ क्या नहीं हुआ, तब आपके पास ये वीडियो शेयर की जाएगी। मटकी के अंदर रख दिया है, नीचे नहीं छोड़ा वरना और मेल उसको मारते। और फ्रेंड ये देखो ये अंडा कैसा है, मैं तो पहली बार ऐसा अंडा देख रहा हूँ जो जंप कर रहा हो। ये देखो ऐसा लग रहा है बिल्कुल रबड़ जैसा, एकदम बॉल की तरह, फूट भी नहीं रहा, अंडा जंप कर रहा है। ये इसी तरह के अंडे फट जाते हैं, क्योंकि जब इसको पुश करने के लिए फीमेल बाहर की तरफ जब निकालने के लिए इसमें प्रेशर डालती है तो ये अंडा वहीं के वहीं दब जाता है, दब जाता है तो ये बाहर नहीं आ पाता निकल के, इसलिए ये egg binding होती है। ये देखिए अब प्रेशर मैं डाल रहा हूँ तो ये उलेगा अभी, देखो है ना, कितनी जैसे गेंद की तरह उल रहा है ये।
यही होती है कैल्शियम के कारण ऐसा होता है, इस पर सेल नहीं बन पाया है कैल्शियम की कमी के कारण। जो ऊपर का जो होता है छिलका वो नहीं बन पाया और ये egg binding हो गई, यानी अंडा फंस गया। वो तो मैंने सही टाइम पर देख लिया है। इसका रिजल्ट हम आपको कल दिखाएंगे कि फीमेल का क्या होता है क्या नहीं। उसके बाद हम ये वीडियो आगे शेयर करेंगे। जो भी रिजल्ट होगा आपको दिखाया जाएगा, बचेगी तो नहीं बचेगी तो। ऐसा तो है नहीं कि हर पक्षी बच जाता हो, कुछ मर भी जाते हैं, वो भी शेयर करना चाहिए। ऐसा नहीं होनी चाहिए कि भाई छुपा लिया, मैं छुपा तो कोई बात नहीं हूँ। वैसे ही मैं आप लोगों को बता दूँ, बजरी पे मैं बहुत कम से कम ध्यान दे पाता हूँ। यही है मेरे पास थोड़ी बहुत बजरी। चलिए कल देखते हैं। अभी दाना भी मैंने इसमें भर के रख दिया है कमनी, और हल्का फुल्का वो भी है सॉफ्ट फूड। इस पर नज़र डालना एक बार, इसमें क्या हाल चाल है बच्चों के। दोनों हैं, एक पाइनएप्पल कनूर है, एक ग्रीन चिक कनूर है। ठीक है फ्रेंड, मॉर्निंग। आज हम दूसरे दिन की ये वीडियो बना रहे हैं, तो चलिए देखते हैं उस फीमेल को। पहले हम इसको मटकी को उतारेंगे, उसके बाद इसको हम देखेंगे। दोस्तों बहुत बुरा हुआ, फीमेल नहीं बच पाई, ये फीमेल मर गई। इसकी उम्र भी काफ़ी हो चुकी थी मेरे, शायद ये चोंच भी काफ़ी बड़ी हो गई है इसकी। ये वही फीमेल है जिसको मैंने कल egg binding के लिए बताया था आपको, वीडियो में आप देख चुके होंगे आगे। ये वो फीमेल है, मर गई, ये नहीं बचा सका मैं इसको। ये देखो फाइट, देखो फाइट इनकी कितनी कर्री वाली हो रही है। शायद इस मेल की फीमेल मर गई, इसीलिए ये फाइट कर रहा है। चलिए हम इसको कहीं ना कहीं गाड़ देंगे, दफना देंगे। मैं कभी भी कितने भी मेरे परिंदे एक्सपायर हो जाए, मैं उनको कभी फेंकता नहीं हूँ, मैं कहीं ना कहीं ले जाके गाड़ देता हूँ। ठीक है फ्रेंड, ये थी एक छोटी सी वीडियो। नहीं बचा पाया मैं इसको, और इसका अंडा था वो भी मैंने फोड़ दिया। ठीक है फ्रेंड, आप अपने बर्ड का ध्यान रखें, चेक करते रहें। अगर egg binding है तो उसको तुरंत के तुरंत ठीक करें। मैंने तो शायद 3 दिन बाद देखी थी, 3 दिन अंडा फंसा रहा, फंसा रहा, उसके बाद देखी है। मैं इसमें ज़्यादा ताका झांकी नहीं करता हूँ, इसी वजह से ये मुझे नतीजा भुगतना पड़ा। चलिए फ्रेंड, मिलते हैं अगली वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार। बने रहें मेरे चैनल के साथ, चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। कमेंट करके बताएं कि इसका क्या हो सकता था, क्या हमने नहीं किया, क्या कमी रही, क्या नहीं। ठीक है फ्रेंड।